Hey guys, TechMate के नए एपिसोड में आपका स्वागत है। और आज के इस वाली वीडियो में हम इसी boat Rockerz 375 की एक unboxing और एक डिटेल रिव्यू देखने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर हम बॉक्स की साइड में देखें तो यहाँ पर कुछ इसके स्पेसिफिकेशंस मेंशन किए गए हैं कि इसमें गेम मोड आपको देखने मिल जाता है, तो गेमिंग वेमिंग बढ़िया हो जाएगी ऐसा क्लेम कर रहे हैं। यहाँ पर ऐसे आपकी चार्जिंग वाली टेक्नोलॉजी देखने मिल जाती है, 10 मिनट के चार्ज पर आपको 10 घंटे का प्लेबैक देखने मिल जाएगा। आजकल ये ज़्यादातर ईयरफोन्स में देखने मिलने लगा है। और यहाँ पर boat का सिग्नेचर साउंड भी आपको देखने मिल जाएगा। अगर हम बॉक्स के पीछे की साइड देखें तो यहाँ पर काफ़ी सारे स्पेसिफिकेशन मेंशन किए गए हैं, आप चाहें तो इसे एक बार पॉज करके पढ़ सकते हैं। हम सीधा बॉक्स को ओपन कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। बॉक्स को ओपन करते ही साथ हमें यहाँ पर एक टाइप सी केबल देखने मिल जाती है ईयरफोन्स को चार्ज करने के लिए। और यहाँ पर ये फर्स्ट इंप्रेशन में ईयरफोन्स कुछ इस तरीके के दिख रहे हैं, तो कुछ फील तो ज़्यादा मस्त सा नहीं आया, फिलहाल के लिए हम इसे साइड में कर देते हैं। इसके अलावा यहाँ पर हमें एक्स्ट्रा एयर टिप्स भी देखने मिल जाती है, तो आप अपने ईयर्स के साइज़ के हिसाब से इसे लगा सकते हैं, से हाँ फ़र्क पड़ता है साउंड क्वालिटी में भी और फिटिंग में भी। उसके बाद हमें यहाँ पर एक प्रोडक्ट बुक देखने मिल जाती है जिसमें इनके काफ़ी सारे ब्रांड एम्बेसडर दिए हुए हैं और काफ़ी सारे इसके प्रोडक्ट्स के बारे में भी दिया हुआ है, जैसे भी हम साइड में कर देते हैं। और यहाँ पर हमें एक ये यूज़र मैनुअल देखने मिल जाती है जिसकी हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और यहाँ पर हमें एक ये वारंटी कार्ड देखने मिल जाता है। सो हर प्रोडक्ट की तरह इसमें भी आपको 1 ईयर की मैन्युफैक्चरिंग वारंटी मिल जाती है boat की तरफ से। अब इन सारी चीज़ों को हम साइड में कर देते हैं। उसके बाद आपके पास आते हैं एक डिटेल रिव्यू के साथ इसी boat Rockerz 375 के। रिव्यू को स्टार्ट करते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी और लुक्स के साथ। तो ओवरऑल जो डिज़ाइन है वो तो थोड़ी सी अलग की गई है, तो टेढ़ी मेढ़ी सी बनाई गई है, तो डिज़ाइन में कोई ज़्यादा मज़ा तो नहीं आया, लेकिन हाँ मैं ये भी नहीं कह सकता कि बेकार है। लेकिन अगर हम इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो बिल्ड के मामले में तो मुझे ये काफ़ी ज़्यादा बेकार लगे। पूरे के पूरे प्लास्टिक के बनाए गए हैं और प्लास्टिक बिल्कुल भी प्रीमियम सी नहीं लग रही है, ना ही फील में ना ही देखने में, काफ़ी चीप सी प्लास्टिक लग रही है। ऊपर के जो नेक बैंड है वहाँ पर रबराइज्ड मटेरियल यूज़ किया गया है, वो तो थोड़ा अच्छी क्वालिटी का किया गया, वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। बाकी अगर हम इसके वायर्स की बात करें तो वायर्स भी काफ़ी ज़्यादा पतले दिए गए हैं और वायर्स की क्वालिटी ठीक ठाक सी लग रही है, मतलब क्वालिटी में ज़्यादा दिक्कत नहीं है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा पतले दिए गए हैं तो जल्दी ख़राब हो सकते हैं। बाकी अगर हम इनके ईयर ड्रम्स की बात करें तो ईयर ड्रम्स भी आपको टोटली प्लास्टिक के ही देखने मिलते हैं। तो ओवरऑल जो बिल्ड क्वालिटी है वो कुछ खास नहीं लगी। और ये ईयरफोन्स मैंने 1200 रुपये में प्राइम डे सेल में परचेज़ की हुई है और करंटली 1500 रुपीज़ में अवेलेबल है। तो 1500 रुपीज़ के हिसाब से तो बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेकार दी गई है। बाकी अगर हम इन ईयरफोन्स के बटन्स की बात करें तो यहाँ पर आपको वॉल्यूम अप, वॉल्यूम डाउन और प्ले पॉज का बटन तो देखने मिल ही जाता है। इसके साथ यहाँ पर एक एक्स्ट्रा बटन भी दिया गया है, ये आपको बीस्ट मोड में कन्वर्ट करने के लिए दिया गया है। जैसा कि बॉक्स में लिखा था कि इसमें एक गेमिंग मोड भी देखने मिल जाता है, ये वही है जिससे आपको 3D type का साउंड देखने मिलेगा। तो इसको सिंपल एक बार क्लिक करने पर ही आप बीस्ट मोड पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब यहाँ पर बीस्ट मोड की बात भी कर लेते हैं कि बीस्ट मोड में आपका बेस जो है हल्का सा कम हो जाता है और जो ओवरऑल साउंड क्वालिटी है उसमें हल्का सा डिफरेंस समझ में आने लगता है। बहुत ज़्यादा कोई कुछ किया नहीं गया है। सिर्फ और सिर्फ लेटेंसी में भी थोड़ा सा फ़र्क आ जाता है, तो आप गेमिंग वगैरह करेंगे तो इसमें लेटेंसी में थोड़ा फ़र्क पड़ेगा। सो ओवरऑल पबजी जैसे गेम आप इसमें खेल सकते हैं, बहुत कम लेटेंसी रहती है। लेकिन अगर आप एकदम कॉम्पिटेटिव गेम खेल रहे हैं तो वहाँ पर ये ईयरफोन्स मुझे नहीं लगता कि वर्क कर पाएंगे, क्योंकि थोड़ा सा डिले तो इसमें भी समझ में आता ही है। अब अगर हम ईयरफोन्स की फिटिंग्स की बात करें तो फिटिंग में कोई भी दिक्कत नहीं है, काफ़ी अच्छे से कानों में फिट हो जाते हैं। कंफर्ट में भी कोई इशू नहीं रहता है कि आपको थोड़ी देर बाद दिक्कत विक्कत होने लगे। सो ओवरऑल फिटिंग और कंफर्ट तो अच्छी ही दी गई है, इसमें कुछ तो अच्छा मिला। अब अगर हम इन ईयरफोन्स की सबसे मेन चीज़ साउंड क्वालिटी, जो कि अगर अच्छी होती है तो इसकी बिल्ड क्वालिटी को भी एक बार नज़रअंदाज कर सकते हैं, लेकिन ओवरऑल जो साउंड क्वालिटी है मुझे कुछ खास नहीं लगी। ट्रबल को कुछ ज़्यादा ही बूस्टेड कर दिया गया है, बेस काफ़ी कम कर दिया गया है। boat जो है बेस के लिए जाना जाता है, लेकिन पता नहीं इसमें बेस क्यों कम रखा हुआ है। शायद से गेमिंग ईयरफोन्स टाइप की बनाने की कोशिश की गई है इसको, इसलिए इसमें बेस कम करके ट्रबल को ज़्यादा कर दिया है। और मेरे हिसाब से इसमें ट्रबल को ज़्यादा ही हाई कर दिया गया है, जिस वजह से फुल वॉल्यूम पर हल्के से चुपते से हैं। ओवरऑल अगर आपको म्यूज़िक वगैरह सुनना है या फिर मूवीज़ वगैरह देखनी है तो उसमें मुझे नहीं लगता कि आपको एक बढ़िया सा एक्सपीरियंस इसमें देखने मिलेगा। सो गाने वाने सुनने के हिसाब से इसे मत ही परचेज करिएगा। ओवरऑल जो साउंड क्वालिटी है पर्सनली मुझे पसंद नहीं आई। अब इन ईयरफोन्स की अगर हम माइक क्वालिटी की बात करें तो माइक में कोई इशू नहीं है, आप एक शांत माहौल पे काफ़ी आराम से इसमें कॉलिंग वगैरह कर सकते हैं। सो ओवरऑल माइक क्वालिटी में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चार्जिंग और बैटरी बैकअप में यहाँ पे काफ़ी अच्छा किया गया है। ओवरऑल 20 आवर्स का बैटरी बैकअप इसमें मेंशन किया गया है, तो आराम से 18 घंटे तो चल ही जाएंगे। साथ में आपको SAP technology भी देखने मिल जाती है, 10 मिनट के चार्ज पे आपके 10 घंटे चल जाते हैं। सो हाँ, ये बैटरी लाइफ में और चार्जिंग के मामले में काफ़ी अच्छे हैं। लेकिन आजकल सभी ईयरफोन्स में ये सब टेक्नोलॉजी आपको देखने मिल जाती है, तो कुछ खास नहीं कहूँगा मैं, क्योंकि boat की तरफ से ही एक 265 V2 जिसकी वीडियो इससे पहले मैंने बनाई थी उसमें भी यही फीचर आपको देखने मिल जाता है। और मुझे लगता है कि इससे ज़्यादा बेटर ईयरफोन्स है वो, सिर्फ और सिर्फ इसके वो लेटेंसी वाले इशूज़ को छोड़ करके। आप यहाँ पर ऊपर आई बटन में क्लिक करके उसका रिव्यू भी देख सकते हैं। यहाँ पर एक फाइनल वर्डिक्ट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर मुझे ये वाली ईयरफोन्स कुछ खास पसंद नहीं आए। बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेकार दी गई है, साउंड क्वालिटी में भी कुछ खास नहीं किया गया है। ओवरऑल जो ईयरफोन्स हैं उसको थोड़ा सा ऐसा दिखाया गया है कि वो गेमिंग वगैरह के लिए बनी गई है। सो हाँ, गेमिंग में कोई लेटेंसी में इशू नहीं है, हल्का फुल्का सा डिले बस आता है जो कि आप निगलेक्ट कर सकते हैं। साथ में जो गन्स वगैरह की आवाज़ है और इधर उधर से जो आती है स्टीरियो टाइप का जो इफेक्ट रहता है वो आपको अच्छा समझ में आ जाता है। लेकिन ओवरऑल जो सिग्नेचर है साउंड का वो मुझे उतना कुछ खास पसंद नहीं आया और मेरे हिसाब से मुझे ये कुछ खास पसंद नहीं आया, तो डेफिनेटली आप मेरे तरफ से इसे स्किप कर सकते हैं। और 1500 रुपीज़ के प्राइस पॉइंट पे काफ़ी सारे ईयरफोन्स अवेलेबल है, आप उनको ट्राई कर सकते हैं। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, थोड़ी ज़्यादा पसंद आई हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मैं आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में।